हेलो दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हम लोग SJVN SHARE के बारे में। देखेंगे SJVN में हम लोग को फ्यूचर में क्या टारगेट स्टॉक में देखने मिल सकता है, स्टॉक का सपोर्ट कहाँ पे, रेजिस्टेंस कहाँ पे। आज के दिन स्टॉक में क्लोजिंग की बात की जाए तो क्लोजिंग देखने मिला one forty six rupees forty nine rupees के पास, फोर्टी नाइन पैसे के पास। पास्ट की अगर मोमेंटम की बात की जाए तो स्टॉक ऑलमोस्ट हम लोग को एक रेंज में ट्रेड करते हुए दिख रहा है, जिसके ऊपर के लेवल पे रेजिस्टेंस है वन सिक्सटी रुपीज़ का लेवल। क्योंकि अराउंड स्टॉक देखेंगे तो दो तीन बार ट्राई किया एक सौ साठ रुपये के ऊपर निकलने का, लेकिन स्टॉक में हम लोग को हर टाइम एक नीचे की तरफ फॉल देखने मिल रहा है, जो कि स्टॉक का एक मेजर रेजिस्टेंस एरिया है एक सौ साठ रुपये के पास। तो यहाँ से SJVN जब भी एक सौ साठ रुपये के ऊपर कोई ब्रेकआउट दिखाता है इस रेंज के ऊपर, तो ही हम लोग को कुछ खास मोमेंटम देखने मिलेगा। लेकिन जब तक स्टॉक इस रेंज के बीच में ट्रेड कर रहा, स्टॉक कुछ इसी तरीके से ट्रेड करते हुए दिखेगा। तो अगर आप पहले से इन्वेस्ट करके रखें स्टॉक में तो स्टॉक का सपोर्ट है जो कि एक सौ तीस रुपये के पास पहला, पहला सपोर्ट है, दूसरा सपोर्ट है एक सौ चालीस रुपये के पास। तो अगर शॉर्ट टर्म के हिसाब से इन्वेस्ट किए एक सौ चालीस रुपये के पास स्टॉप लॉस होना चाहिए। लॉन्ग टर्म के हिसाब से स्टॉक में इन्वेस्ट किए एक सौ तीस रुपये के पास होना चाहिए। जब तक स्टॉक इस लेवल के ऊपर ट्रेड कर रहा है कोई दिक्कत की बात नहीं, एक अच्छा खासा मूव देखने मिल सकता है। तो किसी को फ्रेश बाइंग करना है तो स्टॉक करंट लेवल पर बिल्कुल क्वांटिटी ऐड कर सकता है, या फिर थोड़ा फॉल है तो भी क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं, या फिर एक सौ साठ रुपये का ब्रेकआउट का वेट करें, क्योंकि वन सिक्सटी रुपीज़ के ऊपर निकलते स्टॉक फिर से एक हायर हाई के ट्रेंड में ऊपर की तरफ ट्रेड करना चालू करेगा, जिससे पहला टारगेट निकल के आएगा जो कि रहेगा एक सौ अस्सी से लेके करीब दो सौ रुपये तक का होगा। और लॉन्ग टर्म के हिसाब से स्टॉक हम लोग को दो सौ पचास से ज़्यादा तक का भी टारगेट दिखा सकता है, क्योंकि बहुत टाइम से स्टॉक इसी रेंज में ट्रेड करते हुए दिख रहा है दिख रहा है। तो जनरली जब भी इस टाइप का कुछ रेंज बनते हुए दिखता है, इस रेंज का जब भी ब्रेकआउट देखने मिलता है, स्टॉक एक ज़बरदस्त ऊपर की तरफ बड़ा हम लोग को मोमेंटम दिखाता है। तब तक के लिए इतना इस वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।